जय हिंद, जय भारत। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं Boys Sports Company मतलब BSC Cadets की जो भर्ती होती है इंडियन आर्मी में, जितने भी सेंटर हैं हमारे लगभग सभी सेंटरों में BSC Cadets की भर्ती कराई जाती है, मतलब 8 से 14 साल के बच्चों की लिए भर्ती कराई जाती है। ये जो भर्ती होती है स्पोर्ट्स कोटा के ऊपर ये भर्ती कराई जाती है। और इसका क्या प्रोसेस है, क्या सिलेक्शन है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, कितनी हाइट और वेट आपका होना चाहिए इस भर्ती को देखने के लिए, पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। अगर आप BSC भर्ती देखना चाहते हैं, BSC Cadets की भर्ती देखना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, उसके लिए आपको सबसे पहले हमारी वीडियो को पूरा देखना होगा भाई, ठीक है। कहीं भी आपको कोई स्टेप मिस नहीं करना है। और यहाँ पे हमारे यूट्यूब चैनल को आपको Subscribe कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पे सबसे फास्ट इन्फॉर्मेशन आती है, वो बेशक से BSC Cadets की भर्ती हो, रिलेशन भर्ती हो, या ओपन या कोई भी स्पोर्ट्समैन की भर्ती हो भाई, ठीक है। अब बात कर लें, चैनल को Subscribe करना और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना अपने सभी भाई बहन, अपने माता पिता सभी को कर देना, जिससे सभी को मोटिवेट मिले, अपने जितने भी आपके पड़ोस में बच्चे हैं वो इसके लिए तैयारी कर सकें भाई, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे पीडीएफ फाइल मैंने बनाई हुई है, जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन क्लियर मिल जाएगी और आपको ये पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगी। कहाँ से मिलेगी वो आपको वीडियो में ही पता चल जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने ऊपर लिखा है Indian Army Boys Sports Company भाई, ठीक है। Indian Army Boys Sports Company BSC Cadets recruitment rally scheme. तो इसका पूरा मैं आपको प्रोसेस आज क्लियर कर दूंगा भाई, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लें कि ये जो भर्ती है कौन कौन के थ्रू, मतलब किस किस के थ्रू यहाँ पे कराई जाती है। तो सबसे पहले इंडियन आर्मी इसमें सबसे पहले इन्वॉल्व है भाई, ठीक है। उसके बाद बात करें यहाँ पे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, तो ए एस ए आई मतलब ये जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है ना भाई, ये दोनों मिलके मतलब इंडियन आर्मी और ये दोनों मिलके यहाँ पे मिशन ओलंपिक, मतलब यहाँ पे जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको ट्रेन करते हैं, मतलब जो भी जिस भी, जिस भी स्पोर्ट्स का उनका सर्टिफिकेट होता है, और फिर उनको अच्छे कोचेज़ देते हैं, पढ़ाई कराते हैं भाई, ठीक है। और फिर उनको भाई नेशनल, इंटरनेशनल और फिर उनको ओलंपिक खिलाते हैं भाई, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे प्रोसेस यहाँ पे कराया जा रहा है, ये मैं आपको ढंग से समझा दूंगा भाई, ठीक है। अब बात करें यहाँ पे, जैसे कि बहुत बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हैं कि भर्ती ये स्कीम जो हुई थी ये कब से स्टार्ट हुई थी भाई। देखो कब से भी हो स्टार्ट, बट जो इसकी भर्ती आनी स्टार्ट हुई है वो 2019 से आनी स्टार्ट हुई है भाई, ठीक है, सेंटर के अंदर भाई, ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। अब बात करें यहाँ पे लिस्ट, बात करें लिस्ट ऑफ स्पोर्ट्स गेम, तो इस मतलब भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए आपके पास कौन सा Sport Certificate होना चाहिए, जो कि आप इस वीडियो में चेक कर सकते हैं। तो मतलब जैसे कि आप इसका स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं वीडियो को पॉज करके, जैसे कि यहाँ पे archery, handball, athletics, hockey, basketball, boxing, shooting, मतलब लगभग सभी यहाँ पे स्पोर्ट्स गेम हैं जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इनमें से आपको एक गेम सिलेक्ट करना है और आपके पास कोई भी मतलब स्टेट लेवल हो, आपका स्कूल का हो, मतलब स्कूल लेवल का भी हो, स्कूल का भी चल जाएगा। अगर आपने स्कूल में भी स्पोर्ट्स में फर्स्ट, सेकंड या थर्ड पोजीशन ली हुई है, डिस्ट्रिक्ट हो, नेशनल हो, इंटरनेशनल हो, कोई सा भी आपके पास सर्टिफिकेट हो, सब चल जाएगा भाई, ठीक है। तो आपके पास Sport Certificate होना कंपलसरी है भाई, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें BSc Cadets centre भर्ती, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो हमारे सेंटर हैं लगभग वो 45 से 50 के समथिंग में हैं। बट मैं आपको बता दूं कि जिस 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 सेंटर ने अभी तक 2019 से लेकर और अभी आज तक जो भर्ती निकाली है उसके मैंने यहाँ पे नाम लिख दिए हैं भाई, ठीक है। अगर कोई और नया सेंटर निकालता है भर्ती तो उसका मैं नया मतलब उसका भी नाम मैं लिस्ट में ऐड कर दूंगा एक तरह से भाई, ठीक है। तो फिलहाल आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके देख सकते हो कि किस किस सेंटर ने इसकी भर्ती निकाली है भाई, ठीक है। और नीचे बात करें यहाँ पे Boys Sports Company की जो क्राइटेरिया है एजुकेशन और एज बेस को लेके, वो हम आपको बता देते हैं। तो एजुकेशन की बात करें तो भाई जैसे कि पाँचवीं पास आप होने चाहिए भाई, ठीक है। और जो आपकी एज होनी चाहिए 8 से 14 साल के बीच में होनी चाहिए। फ्री एजुकेशन होगी आपकी छः क्लास, मतलब जब आप छठी क्लास में चढ़ते हो, सिक्स क्लास में आप चढ़ते हो तो दस, सिक्स से लेके टेंथ क्लास तक आपकी फ्री एजुकेशन होगी। साथ में जब आप साढ़े सत्रह साल के हो जाओगे तो आपको ज्वाइन इंडियन आर्मी में ज्वाइन कर दिया जाएगा बिना किसी फिजिकल, बिना किसी रिटर्न के भाई, ठीक है। तो मतलब ये है कि आपकी लाइफ ख़राब नहीं होगी जब अगर आप बाई चांस आप गेम में अच्छे नहीं हो, आप मतलब अच्छे तरह से खेल नहीं पाते हो, या आप ओलंपिक में नहीं जीते हो, या कहीं भी आपका मतलब ऐसा हो जाता है कि आपका मतलब कि आप खेलने में मतलब एक तरह से बेकार हो गए एक तरह से, तो भाई आपको इंडियन आर्मी में ज्वाइन कर दिया जाएगा भाई, ठीक है। तो यहाँ से मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ और यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स और फैसिलिटी के बारे में बता देता हूँ। तो डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे original attested photo of sports certificate का आपके पास होना चाहिए, जो Sport Certificate होना चाहिए वो आपके पास ओरिजिनल और उसकी फ़ोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए। साथ में एज सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। एज, एज की बात करें तो बर्थ सर्टिफिकेट जो कि आपका नगर निगम से बनता है भाई, ठीक है, या सभी के पास, सभी को पता बर्थ सर्टिफिकेट जन्म प्रमाण पत्र कहाँ से बनता है भाई, ठीक है, वहाँ से आपको ले लेना है। क्लास पास अपेयरेंस सर्टिफिकेट, जहाँ से भी आपने पास की है आपकी चौथी क्लास या पाँचवीं क्लास, उसका आपके पास टीसी मतलब एक टीसी आपके पास होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट फ्रॉम स्कूल, तो ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट फ्रॉम स्कूल ये आपको स्कूल में ही जाके मिल जाएगा, तो आप वहाँ से ले लेना। और बात में बात करें दस पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपके पास होने चाहिए और बॉडी पर आपका कोई टैटू नहीं होना चाहिए, ना ही आपके हाथ पे ओम छपा होना चाहिए, ना ही आपका नाम, नहीं आपकी मम्मी का नाम या किसी का भी नाम नहीं लिखा होना चाहिए। आपके हाथ पे, आपके बॉडी पे कहीं भी कुछ भी टैटू नहीं बना होना चाहिए, अदरवाइज़ आपको अंदर नहीं लिया जाएगा, आपको रैली के अंदर पार्टिसिपेट नहीं किया जाएगा भाई, ठीक है। अब फैसिलिटी की बात करें तो जब आप इसमें सिलेक्ट हो जाते हो तो आपको फैसिलिटी क्या मिलेगी, free education up to matrics, मतलब फ्री जो आपका दसवीं क्लास तक आपको फ्री एजुकेशन की दी जाएगी। साथ में आपको लॉज दिए जाएंगे, बोर्डिंग दी जाएगी आपको, मतलब जो आपका रहने और होटल होटल होता है जो आपको रहने के लिए दिया जाएगा, मतलब आर्मी के अंदर ही। फिर नेक्स्ट यहाँ पे तीसरी सी पॉइंट को पढ़ें तो आपको बहुत ही यहाँ पे सुपरवाइज्ड ट्रेनर कोच मिलेंगे आपको, जो नेशनल इंटरनेशनल ओलंपिक भी खेले होंगे वे आपको यहाँ पे कोचिंग भाई प्रोवाइड कराएंगे। साथ में आप लास्ट पॉइंट को पढ़ते हो, enrolment in army after passing tenth class attending seventh, मतलब जब आप यहाँ पे दसवीं पास कर लेते हो तो उसके बाद आपको साढ़े सत्रह की उम्र में इंडियन आर्मी में ज्वाइन कर दिया जाएगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड की, तो भाई आपका जो फिजिकल स्टैंडर्ड है तो आप यहाँ पे देख लीजिए, वेट के हिसाब से आपकी हाइट और वेट आपका चेक किया जाएगा, मतलब एज के हिसाब से, सॉरी एज के हिसाब से आपकी हाइट और वेट यहाँ पे चेक किया जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे आपको बता दें स्पोर्ट्स ट्रायल के बना पे ही आपका सिलेक्शन होगा, जिस भी गेम से आप खेलते हो उसका आपका ट्रायल लिया जाएगा और अगर आप अच्छी परफॉर्मेंस दिखाते हो तो आपको भाई सिलेक्ट कर दिया जाएगा भाई, ठीक है। और आपका मेडिकल भी होगा कि आप कहीं से टूटे फटे तो नहीं हो या कहीं से आप कोई आपका मेडिकल ख़राब तो नहीं है भाई, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस होगा आपका इस भर्ती में, उसके बाद आपका सिलेक्शन इस भर्ती में हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। अगर आपको ये पीडीएफ फाइल चाहिए तो मेरे Telegram Group से आपको मिल जाएगी, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और आपको बता दें कि हाल ही में एक सेंटर पे भर्ती निकली है जो कि एम I R C centre है, जो कि इसके ऊपर भी मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो बनाई हुई है, तो अगर आपने नहीं देखी उस वीडियो को भी चेकआउट कर लेना। वीडियो सेक्शन में जाके बीस सितंबर से लेकर तेईस सितंबर के बीच में एक सेंटर पे भर्ती कराई जा रही है, एम I R C centre पे BSC Cadets वालों की भाई, ठीक है। तो उस भर्ती को बिल्कुल मत छोड़ना। उसमें जो गेम मांगा गया है वह शूटर मांगा गया है, जिस भी कैंडिडेट्स पे शूटर का शूटिंग का मतलब स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है वो इसमें जा सकता है। वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक एंड शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद, जय भारत।